हेलो माय स्टूडेंट्स, तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं स्माइल 3.0 homework solution 5 अगस्त 2021 कक्षा दसवीं विषय गणित अध्याय एक, इसका टॉपिक है अंक गणित की आधारभूत प्रमेय। तो इस बीच सारे homework के सारे प्रश्नों का हम सॉल्यूशन यहाँ पर देखने वाले हैं, बिल्कुल विधिवत समझने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक ध्यान लगाते हुए समझिएगा। तो आप इस वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन दिख रहा है आप उसे अभी दबा दीजिए। तो चलिए अब हम वीडियो बिना किसी देरी का यहाँ पर शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए छात्र, उससे पहले मैं थोड़ा सा यहाँ पर एड लगा देता हूँ।
पढ़ाई में आपको आते हैं डाउट्स तो पाँच सेकंड में डाउटनट के साथ करो उन्हें आउट। बस अपने सवाल की फ़ोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत video solution पाओ। फिर चाहे आपका सवाल फिजिक्स, केमिस्ट्री, maths, biology का हो, CBSE, UP, Bihar, मध्य प्रदेश या अन्य स्टेट बोर्ड का हो, यहाँ तक कि कक्षा छः से बारहवीं IIT-JEE, NEET का सवाल हो, सभी सवालों के video solution बस पाँच सेकंड्स में मिलेंगे आपको Doubtnut App पर। इसके साथ ही डाउटनट पर चल रही है इंडिया की number one daily online video classes, वो भी इंग्लिश और हिंदी मीडियम में, जहां पूरा कोर्स पढ़ा जा रहा है। तो आज ही इन कोर्सेज का हिस्सा बनिए और Doubtnut App इंस्टॉल कीजिए।
तो देखिए बच्चों, यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमें दिया है कि यदि संख्या 408 तथा 132 के महत्तम समपवर्तक एचसीएफ को 132 एक्स ऋण 408 गुणित 5 के रूप में व्यक्त किया जाता है तो x का मान ज्ञात कीजिए। मतलब कि कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि हम करना क्या है, सबसे पहले हमें यहाँ पर सबसे पहले हमें 408 और 132 का महत्तम समवर्तक यानी कि एचसीएफ निकालना है और इस एचसीएफ को हमें इनके बराबर में लेकर चलना है और फिर हमें x का मान ज्ञात करना है। तो हम देखिए यहाँ पर सवाल को सोल्व करते हैं। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले हमें करना क्या है, 408 तथा 132 का एचसीएफ निकालना है। ठीक है, करना है हमें 408, 408 और 408 और 1032 का एचसीएफ निकालना है, है ना। 408 और 132 का हमें यहाँ पर एचसीएफ निकालना है। तो देखिए इनका एचसीएफ हम निकालेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेय की सहायता से। आपको बिल्कुल समझते हुए चलना है, ठीक है बच्चों। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे हम चरण एक। चरण एक में हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए जो 1032 है वह 408 से बड़ा है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे जो 1032 है वह क्या 408 से बड़ा है। और ये जो तीन हो, ती, ये जो चिन्ह होता है ये किसका चिन्ह होता है, ये चिन्ह होता है बड़ा का, बड़े को दर्शाता है। मतलब कि जो 1032 है वह 408 से बड़ा है। तो यहाँ पर देखिए जो 1032 है हम इसे क्या मानेंगे, भाज्य मानेंगे, और 408 को क्या मानेंगे हम, भाजक मानेंगे। तो आपको एक सूत्र का पता होगा कि भाज्य बराबर से भाजक गुणित भागफल धन शेषफल। तो वहाँ पर देखिए हम मान रखेंगे, देखिए भाज्य हमने किसको माने है, एक हज़ार बत्तीस को बराबर भाजक किसको मानना है, चार सौ अट्ठ, चार सौ आठ को। तो देखिए हम करेंगे क्या, यहाँ पर आप समझिएगा, यहाँ पर हम एक हज़ार बत्तीस में चार सौ आठ का भाग देंगे तो आपको चार सौ आठ का पहाड़ा ऐसा पढ़ना है कि एक हज़ार बत्तीस से आगे ना बढ़े। तो देखिए हम यहाँ पर पढ़ते हैं चार सौ आठ का पहाड़ा सबसे पहले दो बार पढ़ते हैं। तो देखिए दो आठ सोलह का छः हासिल का एक, चार दूनी आठ, चार सौ आठ का पहाड़ा हम तीन बार पढ़ते हैं। तो देखिए तीन आठ चौबीस का चार हासिल का दो, चार तीन बारह। देखिए तीन बार पढ़ने पर जो चार सौ आठ का पहाड़ा है वह एक हज़ार बत्तीस से आगे बढ़ जा रहा है, इसलिए हम इसका पहाड़ा तीन बार ना पढ़कर केवल दो बार पढ़ेंगे। तो देखिए दो बार पहाड़ा पढ़ने पर देखिए कितना आ रहा है, आठ सौ सोलह आ रहा है। ठीक है, तो हम एक हज़ार बत्तीस में से आठ सौ सोलह को अब हम घटाएंगे तो देखिए क्या होगा। देखिए दो में से छः नहीं घटता तो देखिए हम तीन से एक उधार लेंगे तो देखिए कितना आएगा, बारह हो जाएगा। यहाँ पर बारह में से छः का कितना छः बचेगा, यहाँ पर बचा है दो, दो में से एक जाएगा बचेगा एक, है ना। और यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर कितना बचा है, नौ बचा है, नौ में से आठ जाएगा कितना बचेगा, एक बचेगा। ठीक है बच्चों, कितना आया यहाँ पर, एक सौ सोलह यहाँ पर आया है। जीरो में से आठ नहीं जाता तो देखिए हम इससे एक उधार ले लेंगे तो देखिए दस हो जाएगा, दस में से आठ जाएगा कितना बचेगा, दो बचेगा। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर कितना आया, दो सौ सोलह आया है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, देखिए हम यहाँ पर लिखेंगे, देखिए भागफल कितना आया हमारे पास, भागफल आया है दो धन शेषफल हमारे पास कितना बचा है, शेषफल बचा हमारे पास दो सौ सोलह। ठीक है बच्चों, इतना हम लिखेंगे यहाँ पर। फिर हम देखिए यहाँ पर क्या लगाएंगे, हम यहाँ पर लगाएंगे चरण दो। ठीक है बच्चों, देखिए चरण दो में हम क्या लिखेंगे, हम यहाँ पर लिखेंगे चरण दो। चरण दो में हम लिखेंगे, देखिए यहाँ पर जो शेषफल का मान है भी जीरो के बराबर नहीं आया, तो हम यहाँ पर लिखेंगे दो सौ सोलह का मान जीरो के बराबर नहीं आया है। हमेशा तब तक हल करना जब तक कि शेषफल का मान जीरो ना जाए। ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमारे पास जो है ना, जो आपके पास क्या निकला है, जो आपके पास निकला था शेषफल, हम उसे बनाएंगे भाजक। ठीक है, शेषफल आपके पास क्या था, शेषफल था आपके पास दो सौ सोलह, दो सौ सोलह को हम बनाएंगे भाजक, और जो भाजक था चार सौ आठ हम उसे बनाएंगे भाज्य। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर देखिए दो सौ सोलह का भाग ऐसा दीजिए कि वह चार सौ आठ से आगे ना बढ़े। तो देखिए दो सौ सोलह का हम पहाड़ा हम पढ़ते हैं दो बार। तो देखिए दो छिंग बारह का दो हासिल का एक, दो एकम दो एक तीन हो जाएगा, दो दूनी चार। तो देखिए 216 का पहाड़ा दो बार पढ़ने पर वह 408 से बढ़ रहा है, तो हम इसका पहाड़ा सिर्फ एक बार पढ़ेंगे। तो देखिए 216 एक कम 216 यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर देखिए हम 408 में से 216 को घटाएंगे तो देखिए 8 में से 6 का कितना बचेगा, दो बचेगा। जीरो में से एक नहीं घटेगा तो हम इससे एक उधार लेंगे तो कितना आएगा, दस हो जाएगा। दस में से एक गए कितना बचेगा, नौ बचेगा। यहाँ पर बचा है तीन, तीन में से दो का कितना बचेगा, यहाँ पर एक बचेगा। तो यहाँ पर देखिए कितना आया है, शेषफल एक सौ बयानवे आया है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे, देखिए यहाँ पर देखिए भाज्य कितना है, भाज्य है चार सौ आठ बराबर से भाजक कितना है, भाजक है दो सौ सोलह गुणित भागफल है एक धन शेषफल यहाँ पर बचा है एक सौ बयानवे। यहाँ पर भी देखिए शेषफल का मान हमारे पास जीरो प्राप्त नहीं हुआ है, तो हम यहाँ पर लगाएंगे फिर क्या, चरण तीन। चरण तीन में हम लिखेंगे चूँकि शेषफल एक सौ बयानवे का मान हमें जीरो प्राप्त नहीं हुआ है, है ना, इसलिए हमने चरण तीन लगाया। तो देखिए बच्चों अब हम करेंगे क्या, जो आपके पास शेषफल निकला है इस शेषफल को हम बनाएंगे भाजक, और जो भाजक है दो सौ सोलह उसे हम बनाएंगे भाज्य। तो एक सौ बयानवे पहाड़ा ऐसा पढ़िए कि दो सौ सोलह से आगे नहीं बढ़े। देखिए हम एक सौ बयानवे पहाड़ा पढ़ते हैं एक बार, तो देखिए एक सौ बयानवे एकम एक सौ बयानवे। तो देखिए यहाँ पर हम दो सौ सोलह में से एक सौ बयानवे को घटाएंगे तो देखिए छः में से दो कितना बचेगा, चार बचा, एक में से नौ नहीं घटेगा तो देखिए हम दो में से एक उधार ले लेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। ग्यारह में से नौ गया कितना बचेगा, ग्यारह में से नौ गया बचेगा तीन। ठीक है बच्चों, और यहाँ पर एक में से एक बच्चा गया कितना बचेगा, यहाँ पर शून्य बचेगा। ठीक है, और देखिए बच्चों हम लिखेंगे यहाँ पर, देखिए भागफल कितना है हमारे पास, देखिए भाज्य कितना है, भाज्य दो सौ सोलह बराबर से भाजक है एक सौ बयानवे गुणित भागफल है एक धन शेषफल हमारे पास बचा है कितना, चौबीस। तो यहाँ पर भी देखिए हमारे पास चौबीस जो है शेषफल जो है जीरो के बराबर नहीं आया है, तो हम यहाँ पर लगाएंगे चरण तीन। तो देखिए चरण तीन में हम क्या लिखेंगे, चरण तीन में हम करेंगे क्या, जो आपके पास भाजक निक-, शेषफल निकला है उसे हम बनाएंगे भाजक, और जो भाजक है हम उसे बनाएंगे भाज्य। तो देखिए चौबीस का पहाड़ा ऐसा पढ़े कि एक सौ बयानवे से आगे ना बढ़े। तो देखिए है ना। तो देखिए हम चौबीस का पहाड़ा पढ़ते हैं कितने बार, देखिए पच्चीस पंचे होता है एक सौ पच्चीस, पच्चीस छिंग होता है डेढ़ सौ, ठीक है। तो हम इसका पहाड़ा पढ़ लेते हैं लगभग आठ बार। तो देखिए आठ चौ बत्तीस, है ना, आठ चौ बत्तीस का दो हासिल का कितना होता है, तीन होता है। आठ दूनी सोलह, सोलह और तीन कितना होता है, उन्नीस होता है। तो देखिए यहाँ पर चौबीस का पहाड़ा यदि हम आठ बार पढ़े तो देखिए कितना आता है, एक सौ बयानवे आता है। एक सौ बयानवे में से एक सौ बयानवे घटाएंगे तो जीरो आ गया। मतलब कि यहाँ पर देखिए जो भाज्य है, भाज्य आया है हमारे पास एक सौ बयानवे बराबर से भाजक है चौबीस गुणित भागफल है आठ, धन शेषफल है हमारे पास जीरो। तो देखिए मतलब कि शेषफल का मान हमारे पास कितना आ गया है, जीरो आ गया है। हम लिखेंगे यहाँ पर शेषफल बराबर से जीरो, ठीक है। तो अब देखिए हमारे पास एच सी एफ निकल कर आ जाएगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि हम यहाँ पर लिखेंगे अतः सवाल में हमें कितना दिया है, सवाल में हमें दिया है एक हज़ार चार सौ आठ और एक सौ बत्तीस, है ना, चार सौ, चार सौ आठ और एक सौ बत्तीस का, एक हज़ार बत्तीस का एच सी एफ बराबर से कितना होगा। देखिए एच सी एफ उनका वो होगा जो कि भाजक है। देखिए यहाँ पर भाजक क्या है, चौबीस है, तो यहाँ पर चौबीस ही हमारा एच सी एफ हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास एच सी एफ कितना निकला है, चौबीस निकला है। सवाल में भी आप देख सकते हैं हमें अब हमें करना क्या है, जो हमारे पास एच सी एफ निकला है चौबीस, उसे हमें इनके बराबर में रख देना है, इनके बराबर में रख देना है, ठीक है बच्चों। किसके बराबर में, एक हज़ार बत्तीस एक्स ऋण चार सौ आठ गुणे पाँच के बराबर में। तो हम यहाँ पर करते क्या है, चौबीस के बराबर में हम लिखते हैं एक हज़ार बत्तीस एक्स ऋण चार सौ आठ गुणित पाँच। तो अब हमें देखिए यहाँ पर एक्स का मान निकालना है। तो एक्स का मान निकालने के लिए हम करेंगे क्या, देखिए यहाँ पर हम लिखते हैं चौबीस, चार सौ आठ का पक्षांतर हम इस तरफ करते हैं, देखिए चार सौ आठ इधर ऋण का इधर आकर बेधन का हो जाएगा, ठीक है। पाँच गुणे में है तो इधर आकर भी बटे में हो जाएगा, बराबर एक हज़ार बत्तीस एक्स का एक हज़ार बत्तीस एक्स हम लिख देते हैं। तो देखिए बच्चों चार सौ आठ में हम चौबीस को जोड़ेंगे तो देखिए आठ और चार बारह का दो हासिल का एक, दो और एक तीन हो जाएगा चार बटे पाँच का पाँच बराबर एक हज़ार बत्तीस, ठीक है बच्चों। तो देखिए यहाँ पर हम करेंगे क्या, एक हज़ार बत्तीस एक्स।
धन का हो गया बराबर एक हज़ार बत्तीस एक्स का एक हज़ार बत्तीस एक्स हमने लिखा। अब हमने इन दोनों को जोड़ दिया तो देखिए कितना आया, बीस सौ चौंसठ यहाँ पर आया बराबर एक हज़ार बत्तीस एक्स। तो हमने यहाँ पर देखिए एक्स का मान हमें निकालना, देखिए हमने एक्स का मान यहाँ पर निकाला तो जो एक हज़ार बत्तीस एक्स जो गुणे में था वे इधर साइड में बटे में चल गया। तो देखिए बीस सौ चौंसठ में एक हज़ार बत्तीस का भाग गया दो बार, तो यहाँ पर देखिए एक्स का मान कितना आएगा, दो आ गया। तो हम यहाँ पर देखिए फाइनली एक्स का मान हमें प्राप्त हो गया है। एक्स का मान हमें कितना प्राप्त हुआ है, दो प्राप्त हुआ है। इस प्रकार से आपको सवाल को हल करना है, ठीक है बच्चों। उम्मीद आप सभी को समझ में आया होगा। देखिए आपको समझना महत्वपूर्ण है, ठीक है। सॉल्यूशन तो आपको कहीं भी मिल जाता है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले सकते हैं।
फिर इसके बाद देखिए आपको इस प्रकार से यहाँ पर हल करना है। तो यहाँ पर देखिए आपका एक्स का मान यहाँ पर दो आ जाएगा। ठीक बच्चों, अब हम बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। देखिए बच्चों सेकंड क्वेश्चन में हमें अंक गणित की आधारभूत प्रमेय का कथन लिखना है। तो देखिए बच्चों यहाँ पर हम देखते हैं अंक गणित का आधारभूत प्रमेय। तो देखिए बच्चों क्या लिखा है, प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के एक गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। मतलब कि देखिए कोई भी भाज्य संख्या हो, चाहे देखिए हम लेके देखते देखिए सोलह, सोलह का यदि आप निकालेंगे अभाज्य गुणनखंड तो देखिए कितना आएगा, देखिए सोलह दो है ना, सोलह में दो को भाग जाता है आठ बार, आठ में दो को भाग जाता है चार बार, चार में दो को भाग जाता है दो बार, दो में दो का भाग जाता है एक बार। मतलब कि देखिए सोलह के यहाँ पर अभाज्य गुणनखंड के निकले है दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो। मतलब कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम जो सोलह जो भाज्य संख्या है है ना, उसे हम अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में यहाँ पर व्यक्त कर सकते हैं। भाज्य संख्या हम किसे कहते हैं? भाज्य संख्या हम उसे कहते हैं जिसमें स्वयं, है ना, जिसमें स्वयं और एक अलावा अन्य संख्याओं का भाज्य जा सकता है। ठीक है, मतलब कि जैसे कि यहाँ पर देखिए सोलह है, सोलह में सोलह के और एक के अलावा दो का यहाँ पर भाग जा रहा है, मतलब कि स्वयं और एक के अलावा और संख्या का भाज्य भाग जा सकता है। लेकिन अभाज्य संख्या हम उन्हें कहते हैं जिनमें स्वयं और एक के अलावा अन्य संख्या का भाग नहीं जा सकता। ठीक है, भाग नहीं जा सकता। ठीक है बच्चों, मतलब कि वह या तो स्वयं से भाग हो सकती है या फिर एक से भाग हो सकती है। जैसे कि देखिए जो पाँच है वह क्या है, अभाज्य संख्या है, तीन क्या है, अभाज्य संख्या है, दो भी क्या है, अभाज्य संख्या है। इनमें केवल खुद का और एक के अलावा किसी अन्य संख्या का भाग नहीं जा सकता है। ठीक है बच्चों, उम्मीद आप सभी को समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पर देखिए कहने का मतलब ये है कि जो भाज्य संख्या है हम उन्हें अभाज्य संख्या को गुणनफल के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। आगे के कथन क्या कह रहा है, तथा ये गुणनखंड अभाज्य संख्या अभाज्य गुणनखंडों के आने वाले क्रम के बिना अद्वितीय होता है। मतलब कि देखिए यदि हम, है ना, जैसे कि हम यहाँ पर लिखते हैं क्या अठारह लिखते हैं, अठारह का हम एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो देखिए बच्चों अठारह में आप भाग दीजिए, देखिए हमने यहाँ पर लिखा अठारह, अठारह में दो का भाग जाता है नौ बार, नौ में तीन का भाग जाता है तीन बार, तीन में तीन का भाग जाता है एक बार। तो देखिए अठारह के गुणनखंड क्या है, दो गुणित तीन गुणित तीन। अब हम देखिए यहाँ पर तीन को इस साइड लिख सकते हैं, इस साइड लिख सकते हैं, मतलब कि हम इसे क्रम में बदल सकते हैं। क्रम में बदलने पर कोई भी अंतर हमें प्राप्त नहीं होगा, है ना। और क्रम क्रम को यदि हम ध्यान न रखते हुए यदि हम ये ध्यान रखें कि इनके गुणनखंड ये है, तो इनके गुणनखंड के अलावा किसी और गुणनखंड के अलावा 18 का यहाँ पर भाग नहीं जा सकता है। जैसे कि यहाँ पर यदि हम लिख दें दो गुणे तीन गुणित पाँच, तो यहाँ पर देखिए इसके अभाज्य गुणनखंड नहीं होंगे, इनमें इनका भाग नहीं जा सकता है, केवल इनमें दो गुणित गुणित तीन का ही भाग जा सकता है। मतलब कि ये अद्वितीय होता है, यानी कि यूनिक गुणनखंड इसके निकलते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये आपका कथन यहाँ पर सिद्ध हो जाता है कि प्रत्येक भाज्य संख्या को हम अभाज्य गुणनखंडों के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमें दिया है, देखिए मैं आपको अभी पढ़ाने वाला हूँ, डिटेल वाइज पढ़ाने वाला हूँ, तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप वहाँ पर अच्छे से पढ़ सकें। मैं आपके लिए पूरा स्पेशल कोर्स लेकर आने वाला हूँ, तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आप वहाँ पर पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, बिल्कुल आपको बेहतरीन तरीके से समझाऊंगा। यहाँ पर क्या शॉर्ट में समझाना पड़ रहा है मेरे को आपको। देखिए तो तीसरा आपको क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। यहाँ पर हमें देखिए अभाज्य गुणनखंड के रूप में इन्हें व्यक्त करना है। तो देखिए बच्चों, पहला सवाल हमें क्या दिया है, पहला क्वेश्चन हमें दिया है 408। तो देखिए 408 में हम करेंगे क्या, यहाँ पर हम 408 का भाग देते हैं, ठीक है, 408 का हम अभाज्य गुणनखंड निकालते। देखिए सबसे पहले हम इसमें भाग देते हैं दो से, तो देखिए दो दूनी चार होता है, जीरो का जीरो, दो चौक आठ होता है, ठीक है। फिर हम दो से भाग देते हैं तो देखिए दो एकम दो, जीरो का जीरो, दो दूनी चार। फिर हम दो से भाग देते थे तो देखिए दो पंचे दस, दो एक कम दो। अब देखिए इक्यावन में दो का भाग तो जाने से रहा, तो देखिए हम इसमें भाग देते हैं तीन का, तो देखिए तीन एकम तीन बचा दो यहाँ पर जुड़ कर तीन सात इक्कीस होता है। अब देखिए सत्रह में सत्तर का भाग जाता है केवल एक बार, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसके अभाज्य गुणनखंड निकले हैं कि अभाज्य गुणनखंड के निकले हैं इसके चार सौ आठ के दो गुणित दो गुणित दो गुणित तीन गुणित सत्रह। ये सारे क्या है, अभाज्य संख्या है, मतलब कि इनमें स्वयं का स्वयं और एक के अलावा किसी और संख्या का भाग नहीं जा सकता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए सत्रह जो है, सत्रह केवल सत्रह और एक के अलावा किसी और अन्य संख्या का भाग नहीं जा सकता है। ठीक है बच्चों, यह आपका पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं सेकंड आपको दिया है नौ सौ पैंतालीस। ठीक है बच्चों, सेकंड आपको दिया है नौ सौ पैंतालीस, है ना, हमें निकालना है नौ सौ पैंतालीस के अभाज्य गुणन खंड। तो हम लिखेंगे यहाँ पर बराबर, तो देखिए नौ सौ पैंतालीस का हम अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं, तो देखिए हम यहाँ पर लिखते हैं नौ सौ पैंतालीस देखिए यहाँ पर आखिरी संख्या क्या है, आखिरी संख्या यहाँ पर पाँच, पाँच में दो भाग तो जाने से रहा। ठीक है बच्चों, तो हम यहाँ पर भाग देकर देखते हैं तीन को, तो देखिए तीन होता है तीन कम तीन, बचा एक यहाँ पर जुड़ गया, तीन या पाँच यहाँ पर पंद्रह हो जाएगा। इसी प्रकार देखिए यहाँ पर हम देखिए तीन से भाग दे देते तो देखिए तीन कम तीन, एक में तीन का भाग नहीं जाता तो हम यहाँ पर लगा देंगे जीरो, फिर तीन पाँच यहाँ पर पंद्रह हो जाएगा। ठीक है बच्चों, यहाँ पर देखिए फिर हम तीन से भाग दे देते हैं तो देखिए तीन तीन नौ, तीन पाँच यहाँ पर कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर देखिए पैंतीस में तीन का भाग नहीं जा सकता है, तो यहाँ पर देखिए हम पैंतीस में भाग देंगे पाँच का, पाना सत्ता होता है पैंतीस और सात एक कम यहाँ पर होता है सात। तो यहाँ पर देखिए इसके अभाज्य गुणनखंड क्या क्या निकले हमारे पास, अभाज्य गुणनखंड हमारे पास निकले हैं नौ सौ पैंतालीस के तीन गुणित तीन गुणित तीन गुणित पाँच गुणित सात। ठीक है बच्चों, ये आपका सेकंड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन आपको दिया है एक सौ चालीस, है ना, क्या दिया है एक सौ चालीस, तो हम यहाँ पर लिखते हैं एक सौ चालीस के अभाज्य गुणन खंड बराबर में हम लिखते तो देखिए 140 का हम यहाँ पर अभाज्य गुणनखंड निकालते तो देखिए 140 में भाग देते हैं दो का, तो देखिए दो सत्ते चौदह, जीरो का जीरो, दो तिया छः, बचा एक यहाँ पर जुड़ गया, दो पंचे दस हो गया। अब देखिए पैंतीस में दो का भाग नहीं जा सकता, तो देखिए हम पैंतीस में भाग देंगे कि यहाँ पर किसका, पाँच का, तो देखिए पाना सात यहाँ पर कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा, सात में सात का भाग जाएगा एक बार। तो देखिए यहाँ पर 140 के अभाज्य गुणनखंड के निकले दो गुणित दो गुणित पाँच गुणित सात, ये आपके अभाज्य गुणनखंड हो जाएंगे। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं यहाँ पर और अपने कॉपी में यहाँ पर आंसर लिख सकते हैं। देखिए पहले का आंसर, ये दूसरे का आंसर। ठीक है बच्चों, यहाँ पर मैं इसे मिटा देता हूँ, फिर हम बढ़ेंगे अपने अगले सवाल की तरफ। तो देखिए बच्चों पहला, अब हम देखिए चौथा क्वेश्चन हमें दिया है कि समझिएगा अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा हमें यहाँ पर नीचे पूर्णांक दिए गए, इनके हमें महत्तम समपवर्तक यानी कि एच सी एफ और लघुत्तम समपवर्तक यानी कि एल सी एम हमें यहाँ पर ज्ञात करना है। पहला सवाल हमें दिया है बारह, पंद्रह और इक्कीस। देखिए हम यहाँ पर निकालते हैं, है ना, पहला सवाल हम लेते हैं बारह, पंद्रह और इक्कीस का एच सी एफ एवं एल सी एम। ठीक है बच्चों, बारह, पंद्रह और इक्कीस का। सबसे पहले बच्चों हम करेंगे क्या, यहाँ पर जो आपको दिख रहा है इन संख्याओं का हम सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। तो देखिए किस प्रकार से निकालेंगे। सबसे पहले हम लेते हैं बारह, देखिए बारह में दो का भाग जाएगा छः बार, छः में दो का भाग जाएगा तीन बार, तीन में तीन का भाग जाएगा एक बार। तो देखिए यहाँ पर बारह के अभाज्य गुणनखंड क्या निकले हैं, दो गुणित दो गुणित तीन। अब देखिए दो दो यहाँ पर दो बार आता है, तो देखिए हम दो को लिख सकते हैं दो की घात दो गुणित तीन। इसी प्रकार हम निकालते हैं पंद्रह का, तो देखिए हम यहाँ पर लिखते हैं पंद्रह बराबर, तो देखिए पंद्रह का हम अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, देखिए पंद्रह में तीन का भाग जाएगा पाँच बार और पाँच में पाँच का भाग जाएगा एक बार। तो देखिए पंद्रह के अभाज्य गुणनखंड के निकले हैं तीन गुणित पाँच। इसी प्रकार हम यहाँ पर निकालेंगे इक्कीस को, तो देखिए है ना, तो देखिए यहाँ पर इक्कीस में तीन का भाग जाएगा सात बार, सात में सात का भाग जाएगा एक बार। तो देखिए इक्कीस के अभाज्य गुणनखंड के निकले हैं एक, है ना, इक्कीस के अभाज्य गुणनखंड के निकले हैं तीन गुणित सात। तो देखिए यहाँ पर अब हम निकालेंगे इनके एच सी एफ और एल सी एम का मान। तो देखिए बच्चों यहाँ पर सबसे पहले हम निकालते हैं क्या, एच सी एफ। तो देखिए हम यहाँ पर लिखेंगे बार, है ना, हम यहाँ पर लिखेंगे बारह, पंद्रह और इक्कीस का एच सी एफ। तो देखिए बच्चों हम एच सी एफ किस प्रकार से निकालते हैं। एच सी एफ में हम करते क्या है, जो सभी संख्या है जैसे कि यहाँ पर बारह, पंद्रह और इक्कीस है, इनमें जो गुणनखंड आए हैं इनका हम ओवेनिस्ट लेते हैं, यानी कि जो संख्या कॉमन होती है उनमें हम सबसे छोटी घात लेते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर देखिए कॉमन क्या है, यहाँ पर देखिए कॉमन है, यहाँ पर देखिए तीनों संख्याओं में तीन कॉमन है। ठीक है, तीन जो है बारह, पंद्रह और इक्कीस तीनों के अभाज्य गुणनखंड में निकला। तो देखिए तीन की सबसे छोटी घात एक है तो हम, हम यहाँ पर लिख देंगे तीन। तो देखिए इनका एच सी एफ कितना निकल कर आया है, तीन निकल कर आया है। इसी प्रकार हम लिखेंगे बारह, पंद्रह और इक्कीस का एल सी एम। तो देखिए एल सी एम में हम करते क्या है, एल सी एम बच्चों हम सभी संख्याओं की बड़ी घात ले लेते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर देखिए संख्या क्या क्या है, दो है, तीन है और पाँच है और सात है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम लेते थे दो, तो देखिए दो की सबसे छोटी घात क्या है, दो की घात दो है गुणित तीन की सबसे छोटी घात क्या है, तीन है, सबसे बड़ी घात क्या है, तीन है। फिर यहाँ पर देखिए पाँच से पाँच की सबसे बड़ी घात क्या है, पाँच है गुणित सात की सबसे बड़ी घात क्या है, सात। तो देखिए हम यहाँ पर करेंगे क्या, इनका गुणा कर देंगे। तो देखिए दो दूनी यहाँ पर होता है चार गुणित तीन पाँच है पंद्रह गुणित सात। तो देखिए पंद्रह चौक कितना होता है, पाँच चौक है ना, पंद्रह चौक यहाँ पर कितना होता है, पंद्रह चौक होता है साठ गुणित सात। तो देखिए सात छः बयालीस, यहाँ पर देखिए आठ से कितना आ गया चार सौ बीस। तो देखिए मतलब कि यहाँ पर देखिए एच सी एफ कितना निकला है, तीन निकला है और एल सी एम निकला है चार सौ बीस। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। आप यहाँ पर इस प्रकार से सोल्व कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, आप इसकी शॉर्ट यहाँ पर ले सकते हैं।
उम्मीद आप सभी को क्लियर हो गया होगा। अब हम बढ़ते देखिए सेकंड सवाल की तरफ। तो देखिए सेकंड सवाल हमें क्या दिया है, सेकंड क्वेश्चन हमें दिया है चौबीस, पंद्रह और छत्तीस, है ना। क्या दिया है, है ना, चौबीस, पंद्रह और छत्तीस का हमें एच सी एफ और एल सी एम हमें ज्ञात करना है। तो देखिए सबसे पहले हम करेंगे क्या, यहाँ पर हम चौबीस, पंद्रह और छत्तीस के आवाज़ गुणनखंड निकालेंगे। तो देखिए चौबीस का हम निकालते हैं, तो देखिए चौबीस में दो का भाग जाता है, देखिए दो एक कम दो, दो दूनी चार, फिर हम दो से भाग देंगे, दो छः बारह, दो तिया छः, तीन एक कम तीन। मतलब कि देखिए यहाँ पर चौबीस के आवाज़ गुणनखंड के निकले हैं दो गुणित दो गुणित दो गुणित तीन। इसी प्रकार हम पंद्रह के निकालेंगे तो देखिए पंद्रह हम यहाँ पर लिखते हैं तो देखिए पर में तीन का भाग जाता है पाँच बार और पाँच में पाँच का भाग जाता है एक बार। तो देखिए इसके बाद गुणनखंड के निकला है तीन गुणित पाँच। इसी प्रकार हम निकालते हैं किसका, इसी प्रकार हम निकालते हैं छत्तीस का। तो देखिए छत्तीस हम यहाँ पर लिखते हैं तो देखिए छत्तीस हमने यहाँ पर लिखा, दो से भाग देते हैं, दो एक कम दो, बचा एक यहाँ पर जुड़ गया, दो अट्ठे सोलह, दो ही नौ अठारह, नौ में तीन का भाग जाता है तीन बार और तीन में तीन का भाग जाता है एक बार। तो देखिए यहाँ पर अभाज्य गुणनखंड के निकले हैं छत्तीस के, दो गुणित दो गुणित तीन गुणित तीन, ठीक है, क्या है दो दो गुणित दो गुणित तीन गुणित तीन। अब आप यहाँ पर देखिएगा, समझिएगा, हम यहाँ पर हम यहाँ पर देखिए दो यहाँ पर तीन बार तो हम इससे लिख सकते हैं दो की घात तीन गुणित तीन। यहाँ पर देखिए इसे तो हम वही लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए दो दो बारह तीन और तीन दो बारह, तो देखिए हम इससे लिख सकते हैं दो की घात दो गुणित तीन की घात दो। अब हम निकालते हैं बच्चों एच सी ए। तो देखिए हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, हम यहाँ पर लिखेंगे चौबीस, पंद्रह और छत्तीस का H C F. H C F के लिए मैंने आपको बताया था जो कॉमन संख्या है उनमें हम सबसे छोटी घात लेते हैं। तो देखिए बच्चों यहाँ पर कॉमन संख्या क्या है, देखिए तीनों में कॉमन संख्या क्या है, तीनों में कॉमन है तीन, ठीक है बच्चों, तीनों में क्या कॉमन है, तीनों में कॉमन है यहाँ पर तीन, ठीक है बच्चों। तो देखिए तीन की सबसे छोटी घात क्या है, तीन की यहाँ पर सबसे छोटी घात है तीन। इसी प्रकार हम निकालेंगे इनका एलसीएम, किसका, चौबीस, पंद्रह और छत्तीस का एलसीएम।
तो देखिए एलसीएम के लिए शर्त क्या होती है, प्रत्येक संख्या के सबसे बड़ी घात का गुणनफल। तो देखिए यहाँ पर प्रत्येक संख्या, देखिए संख्या क्या है, दो है, तीन है और पाँच है। तो देखिए दो की सबसे बड़ी घात क्या है, दो की सबसे बड़ी घात है तीन गुणित तीन की सबसे बड़ी घात क्या है, दो है गुणित पाँच का यहाँ पर क्या है, पाँच है। ठीक है बच्चों, क्या है, दो की घात तीन है गुणित तीन की घात दो है गुणित पाँच है। तो देखिए दो की घात तीन मतलब कि दो का तीन बार गुणा गुणित तीन की घात दो मतलब कि तीन का दो बार गुणा गुणित पाँच। तो देखिए दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ गुणित तीन तिया नौ गुणित पाँच का पाँच। तो देखिए आठ नौ कितना होता है, नौ आठ कितना होता है, बहत्तर गुणित पाँच। तो देखिए यहाँ पर कितना आएगा, पाँच दूनी दस का जीरो, हासिल का एक, सत्ता पाना पैंतीस और एक छत्तीस। देखिए यहाँ पर एलसीएम का मान कितना आया है, एलसीएम का मान आया है यहाँ पर तीन सौ साठ और एचसीएफ का मान कितना आया है, तीन आया है। ठीक है बच्चों, तो ये आपका चौथे सवाल के दोनों प्रश्न हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आप इसे हल कर सकते हैं, आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब बढ़ते हैं बच्चों, लास्ट सवाल आपको दिया है, पांचवा आपको क्वेश्चन दिया है कि, है ना, पांचवा आपको क्वेश्चन दिया है, किसी खेल के मैदान के वृत्ताकार पथ पर मैदान का एक चक्कर पूरा लगाने में रमन को 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी वृत्ताकार पथ पर मैदान का एक चक्कर पूरा करने में अनुप्रिया को 12 मिनट का समय लगता है। माना कि दोनों एक ही स्थान से एक ही समय पर चलना प्रारंभ करते तथा एक ही दिशा में चलते, तो बताइए कितने समय बाद दोनों पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे। तो देखिए बच्चों, हमें करना क्या है, हम यहाँ पर इनका, है ना, जो आंसर है हम इसे एचसीएफ और एलसीएम के माध्यम से निकालेंगे। तो देखिए बच्चों, हम करते क्या है, देखिए सवाल आपको दिया है, यहाँ पर बस आपको नाम चेंज करना है। देखिए सोने के स्थान पर आपके लिखेंगे रमन लिखेंगे, है ना, सोने के स्थान पर आप लिखेंगे रमन लिखेंगे और, और है ना, और रवि के स्थान पर आपके लिखेंगे, रवि के स्थान पर आप लिखेंगे अनुप्रिया। ठीक है बच्चों, बस आपको यहाँ पर नाम बनाए और यहाँ पर देखिए आप पूरा जैसे का तैसे सवाल करेंगे। तो देखिए हम करेंगे क्या है, देखिए यहाँ पर आपको क्या दिया है, एलसीएम दिया है, यहाँ पर एलसीएम आपको दिया है अठारह और बारह। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से आप सवाल को हल कर लेंगे और यहाँ पर आंसर निकलेगा छत्तीस मिनट। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको सारे वर्कशीट का यहाँ पर सोल्यूशन बता दिया हूँ। उम्मीद है आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए स्माइल थ्री पॉइंट जीरो का homework सबसे पहले अवेलेबल कराते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।